दोस्तों, जैसे कि मैं कल लाइव आया था और मुझे काफ़ी सपोर्ट मिला और प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए मुझे ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं बढ़िया बढ़िया वीडियोस आपके लिए लाता रहूँ। वैसे आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही कमाल का है, बहुत अमेजिंग है, बहुत मज़ेदार है। अगर आप जो हैं एक सैमसंग यूज़र हैं या फिर कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस आप यूज़ करते हैं तो आज का जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। ठीक है, आज आपने मेरा पूरा वीडियो यहाँ पे ध्यान से देखना है, पूरा देखना है और स्किप नहीं करना है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, अब आपने यहाँ पे ध्यान से देखना है, ठीक है। तो इस फीचर को इंस्टॉल करने से पहले पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे दिखा देता हूँ, आपका हिडन फीचर है आपके सैमसंग डिवाइस का, ठीक है। सेटिंग में जा रहे हैं हम यहाँ पे। सेटिंग में जाने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। हम एक्सेसिबिलिटी वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद आपको एडवांस सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे दिखेगा। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है टाइम टू टेक एक्शन। बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं। एक्चुअली इसका काम क्या है, time to take action, actually इसका काम है क्या। यहाँ पे 10 second, 30 second, 1 second, 1 minute, 2 minute, ठीक है। तो क्या है ये, चलिए हम यहाँ पे 30 सेकंड चूज़ करते हैं। तो इसका काम क्या है बेसिकली, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं इसको डिफ़ॉल्ट रखता हूँ ना, तो मैं अपना वॉल्यूम पैनल ऊपर करता हूँ, तो वॉल्यूम पैनल देख सकते हो आप, चला गया अंदर। अब इस 30 सेकंड करता हूँ, वॉल्यूम पैनल निकालता हूँ, हमारा वॉल्यूम पैनल अंदर नहीं गया, मतलब 30 सेकंड बाद ही मेरा वॉल्यूम पैनल जो है वो अंदर जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे अभी 30 सेकंड नहीं हुए हैं, 30 सेकंड तक ये मेरा वॉल्यूम पैनल ऐसा ही रहेगा ताकि आप आवाज़ कम ज़्यादा कर सकें। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है इस सेटिंग के ऊपर। 30 सेकंड जैसे ही कंप्लीट होंगे तो मेरा वॉल्यूम पैनल जो अंदर को चला जाएगा। तो ये टाइमिंग है आपके वॉल्यूम पैनल की, जो कि आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार फीचर है जो कि आपको पता होना चाहिए। अब आते हैं मेन मुद्दे पे। तो ये, ये जो फीचर आपने कैसे इंस्टॉल करना है उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, जिसको आपने डाउनलोड कैसे करना है मैं इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। यहाँ पे इसे परमिशन देंगे तो बहुत ही मज़ेदार है ये notification panel आपका बिल्कुल यहाँ पे चेंज हो जाएगा। पहले देख लीजिए, अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप इसे इंस्टॉल ज़रूर करना, अगर अच्छा नहीं लगेगा तो कोई बात नहीं, ठीक है, देखना ज़रूरी है एक बार। चलिए हम यहाँ पे इसको परमिशन देते हैं। मैक कंट्रोल है ये थर्ड ऑप्शन, यहाँ पे परमिशन मैक कंट्रोल को हम यहाँ से परमिशन दे देते हैं, ठीक है। और बैक आते हैं यहाँ पे, फिर थर्ड इनेबल ब्लूटूथ परमिशन देते हैं, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट देने के बाद आपका इस तरह का ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आप बैक आएंगे, बैक आने के बाद हम notification panel डाउन करते हैं ना, तो आपका ये नॉर्मल वाला आया ना, लेकिन हम यहाँ से डाउन करेंगे तो दोस्तों आपका बहुत ही कमाल का अमेजिंग, जैसे कि देख सकते हैं ब्राइटनेस का ऑप्शन, साउंड का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्राइटनेस कम ज़्यादा यहाँ पे कर सकते हैं, ये ऑप्शन मिलता है। स्लाइड करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, यूट्यूब, व्हाट्सएप, जो भी चीज़ आप ओपन करना चाहते हैं, कैमरा, हर चीज़ यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहाँ पे शॉर्टकट में यहाँ पे मिल जाती है। अगर आप यहाँ से करेंगे स्लाइड ना, तो यहाँ से करेंगे तो आपका notification panel यहाँ पे ओपन हो जाएगा अलग से, जो भी नोटिफिकेशन आई होगी तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और इसको आपने डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको अब यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा आपके प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर में चले गए, यहाँ पे, यहाँ पे हम सर्च करेंगे Mac, M A C Mac, ठीक है, control, Mac control center search करेंगे तो आपने जो है ये वाला Control Center मैक स्टाइल ये आपने इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद आपका notification panel इस तरह का हो जाएगा, बिल्कुल प्यारा सा। अगर आप नॉर्मल वाला खोलना चाहते हैं तो इस तरह करेंगे तो आपका नॉर्मल वाला यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आपको ये ऑप्शन रहेगा कि आप इसे ओपन कर सकते हैं इस तरह, ठीक है। काफ़ी प्यारा है, कोई भी देखेगा वो बोलेगा वाह ये आपने कैसे सेट किया। यहाँ से आप फ़ोन को switch off on off on off भी कर सकते हैं, यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करना करना। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।